दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मारुति सुजुकी S Presso के जेन्युइन एक्सेसरीज को। तो ये जो सामने आप मॉडल देख रहे हैं ये है VXI plus, यानी कि ये टॉप मॉडल है। तो इसकी जो एक्सेसरीज की प्राइसेस है वो मैं आपको एंड में बता दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषिकेश, आप देख रहे हैं थिंग्स टू एक्सप्लोर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इस गाड़ी के फ्रंट की। तो यहाँ पे फ्रंट ग्रिल जो है वो ऑरेंज कलर में की है और इसके नीचे आपको देखने को मिलेंगे बम्पर बेजल garnish जो कि ऑरेंज कलर में है। ये सामने की तरफ भी है और पीछे की तरफ भी आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे फ्रंट और बैक साइड दोनों में भी आपको बम्पर प्रोटेक्टर्स देखने को मिलेंगे। तो उसका जो प्राइस है वो भी मैं आपको एंड में बता दूंगा वीडियो के। तो सारा जो मॉडिफिकेशन किया है वो आप पूरा देख लो। यहाँ पे जो है बेजल garnish जो ऑरेंज कलर में की गई है वो आप पूरी तरह से देख लो। और उसके बाद डोर के ऊपर आपको मिलेंगे डोर वाइजर्स। तो डोर वाइजर का जो लुक है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आप पूरी तरह से देख लो। इस तरह से जो है इसकी जेन्युइन एक्सेसरीज आती है मारुति सुजुकी S Presso की। और इसमें जो है म्यूजिक एडिशन डाल दिया गया है जो कि आल्टो के टेन में भी आता है। इसके भी प्राइस के बारे में मैं आपको एंड में बता दूंगा। और यहाँ पे है इसके एलॉय व्हील्स जो कि ऑरेंज कलर में आते हैं। फिर एक बार ऑरेंज कलर यहाँ पे भी यूज़ किया गया है। और ये है इसकी साइड क्लैडिंग, तो इसका भी जो व्यू है वो आप यहाँ पे ले लो, इस तरह से दिखाई देती है। और ये रहे पीछे के एलॉय व्हील्स, तो वो भी आप देख लो। एलॉय व्हील्स की जो प्राइस है वो लगभग जाती है आपकी 22,000 के आसपास। और ये जो है साइड व्यू कुछ इस तरह से दिखाई देता है। तो चलिए अब चलते हैं पीछे के साइड में। और पीछे के साइड में जो है ऊपर की तरफ यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है रियर अपर स्पॉइलर जो कि ऑरेंज कलर में है। और उसके नीचे यहाँ पे भी क्रोम का इस्तेमाल किया है, वो भी आप देख लो इस तरह से। और पीछे की तरफ जो है वो म्यूज़िक का यहाँ पे एडिशनल लोगो दिखाई देगा आपको। और उसके नीचे जो है बम्पर बेजल garnish है ऑरेंज कलर में, वो उसका भी लुक आप देख लो। और ये जो garnish है वो काफ़ी अच्छा लुक दे देती है। और ये पूरे गाड़ी का पीछे की तरफ से जो लुक है वो आप यहाँ पे देख लो। और नीचे की तरफ यहाँ पे लगा हुआ है एक बम्पर प्रोटेक्टर और एक बार, और इसका जो कलर है वो आपको सिल्वर फिनिश में मिल जाता है। और इसमें आपको नंबर प्लेट garnish भी मिल जाती है। तो पूरा का पूरा जो लुक है बैक साइड का S Presso का, तो वो आप देख लो। यहाँ पे इस साइड के एलॉय व्हील्स और ये रहे ऊपर की तरफ डोर वाइजर्स, उनका भी लुक देख लो। और इस साइड का जो म्यूजिक एडिशन का स्टिकर है यहाँ पे जो ग्राफिक्स है उसका भी लुक आप यहाँ पे देख लो। इस तरह से जो है ग्राफिक्स दिखाई देता है। और नीचे की तरफ है साइड क्लैडिंग, तो वो भी आप देख लो। तो चलिए गाड़ी के अंदर चलते हैं। और अंदर आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आप डोर के ऊपर देखोगे, ये है डोर ऑर्नामेंट। तो ये चारों दरवाजे में आपको मिल जाते हैं। तो इसका भी लुक जो है वो आप देख लो। ऑरेंज कलर में जो है ये काफ़ी स्पोर्टी लुक देता है डोर को। और इसके बाद यहाँ पे आप एसी के साइड में देख लो, यहाँ पे भी ऑरेंज इंसर्ट आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे फ्लोर मैट का जो डिज़ाइन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्लोर मैट जो है वो भी आपको ऑरेंज कलर के थीम के साथ ही मिलते हैं। और ये रहा इसके सीट कवर्स का लुक। तो सीट कवर जो है वो भी यहाँ पे ऑरेंज कलर के थीम में ही है, क्योंकि पूरी जो गाड़ी है हमने ऑरेंज कलर के थीम में बनाई है। तो वो आप यहाँ पे देख लो, पूरे के पूरे जो सीट कवर है उसकी क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है।
और यहाँ पे ये रहा इसका एसी वेंट का लुक, तो वो भी मैंने पहले आपको दिखा दिया है। तो गाड़ी के अंदर आते हैं अब, और ये रहा इसका स्टीयरिंग व्हील कवर और इसकी जो फिटमेंट है वो आप यहाँ पे देख लो। स्टीयरिंग व्हील कवर की स्टिचिंग जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से की गई है यहाँ पे, इसीलिए इसका लुक जो है वो और एनहांस हो जाता है। और ये रहे आपके सेंटर कंसोल के लिए ऑरेंज कलर्स के ऑर्नामेंट, तो वो भी आप यहाँ पे देख लो। और इसकी जो फिटिंग है वो आप यहाँ पे देख लो। नीचे की तरफ भी आपको सेम ऑर्नामेंट मिल जाता है। तो ये जो है इसके पूरे डैशबोर्ड का लुक एनहांस कर देता है, बिल्कुल अलग दिखता है इसकी वजह से डैशबोर्ड। और ये रहा इसका जेल, या फिर आप इसको कार फ्रेशनर भी बोल सकते हो, तो ये भी आपको मिल जाता है ऑरेंज कलर में, क्योंकि जो पूरा पैकेज है उसी के साथ में ये भी आता है ऑरेंज कलर की थीम में। और यहाँ पे दूसरी तरफ के जो फ्लोर मैट है उसका भी डिज़ाइन आप देख लो, तो इस तरह से जो है यहाँ पे दूसरी तरफ के फ्लोर मैट दिखाई देते हैं। ऑरेंज कलर यहाँ पे सच में बहुत अच्छा लग रहा है, तो आप इस फ्लोर मैट को देख लो। तो वापस रख देते हैं इसको फिर से, और आप यहाँ पे डोर का जो व्यू है वो आप फिर एक बार देख लो। और यहाँ पे ये रहे दूसरे साइड के एसी वेंट और ये रहा डोर। तो यहाँ पे डोर ऑर्नामेंट आप देख लो किस तरह से दिखाई देते हैं ऑरेंज कलर में। तो अब बहुत बात कर ली हमने आगे के साइड पे, तो आपको मैं लेके चलता हूँ पीछे के साइड पे, और आप वहाँ से व्यू देख लो। आप पीछे के साइड में जो भी चेंजेस किए गए हैं वो आप देख लो। तो ये रहा पीछे का डोर, इसको ओपन कर लेते हैं, और ये रहा डोर के ऊपर ऑर्नामेंट, और उसके ऊपर जो है यहाँ पे आपको मिल जाता है इसका विंडो सनशेड, जिसकी वजह से अंदर धूप नहीं आएगी। और ये रहा इसका डोर ऑर्नामेंट, उसका भी व्यू आप पूरी तरह से ले लो। और ये रहे पीछे के साइड के फ्लोर मैट्स, तो वो भी आप देख लो। और ये रहा लेफ्ट साइड डोर, और ये है यहाँ पे सीट कवर की डिज़ाइन भी पीछे की तरफ की आप देख लो। इसमें भी ऑरेंज कलर का जो पैटर्न है वो बीच बीच में यूज़ किया गया है। और ये रहे इसके नॉन एडजस्टेबल हेडरेस्ट, और इसके साथ में जो है आपको एक कुशन भी मिल जाता है जो कि स्क्वायर में है। तो ये रहा वो कुशन, ये काफ़ी कुशनी है। और देख लो ये मारुति की Genuine Accessories है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख लो, ये है मारुति की Genuine Accessories. और सारे एक्सेसरीज की जो प्राइस है वो मैं आपको वीडियो के एंड में आपको बता देने वाला हूँ, तो आप वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखना। तो पीछे की तरफ का जो पूरा व्यू है वो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए इस डोर को भी क्लोज कर देते हैं, और अब हम बात करते हैं इस एक्सेसरीज के प्राइसेस की। तो प्राइसेस जो है वो मैं आपके स्क्रीन के ऊपर डाल देता हूँ, और आप यहाँ पे देख लो कि सारे के सारे जो प्राइसेस है वो यहाँ पे है लेबर चार्ज के साथ में। और इस गाड़ी में टोटल खर्चा हुआ है लगभग sixty two thousand three hundred forty six rupees का। तो दोस्तों अगर आपको ये एक्सेसरीज अच्छी लगती है तो आप मारुति सुजुकी के किसी भी शोरूम में जाके इस एक्सेसरीज को खरीद सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। अगर आपका कोई सुझाव है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी करना, शेयर भी करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।